सो स्वागतम guys, welcome back to the channel. तो Spirit Sword sovereign के लेटेस्ट एपिसोड में आपका स्वागत है। और गाइस अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगता है तो ब्रू मास्टर के सीजन टू में भी अपना सपोर्ट दिखाते रहना, जिसका सीजन वन मैंने Explainer PB पे ही अपलोड किया है और सीजन टू उसका मैं Explainer PB टू पे करूंगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और comment बॉक्स में मिल जाएगा। और गाइस ये सीरीज भी बहुत ही ज्यादा अच्छा है, तो इसलिए जाके वहाँ पे सब्सक्राइब कर दो और सपोर्ट करते रहना। तो एपिसोड के स्टार्टिंग में हम सिंघू को देखते हैं, जिसके आंखों में दिखाई देता है एम्परर तियानी। अब हम देखते हैं वहाँ पे एम्परर तियानी सिंघू के बॉडी को पूरी तरीके से कंट्रोल कर लेता है और वो कहने लगता है आज से ये बॉडी मेरी हुई। अब हम देखते हैं वहाँ पे एम्परर तियानी खुश हो ही रहा था, तभी वहाँ पे गोल्डन पाइथन आ जाता है, जो वहाँ पे अपने टाइम एंड स्पेस का पावर का यूज करते हुए सब लोगों को एक जगह पे रोक देता है। अब हम देखते हैं वहाँ पे गोल्डन पाइथन की तरफ देखते हुए एम्परर तियानी कहने लगता है तुम्हें क्या लगता है तुम यहाँ पे अपने स्पेस पावर का यूज करते हुए मुझे रोक सकते हो। अब हम देखते हैं वहाँ पे वो ये सब कुछ बोल ही रहा था, तभी वहाँ पे सिंघू के बॉडी के अंदर से टाइगर बीस्ट आ जाता है। अब हम देखते हैं वहाँ पे गोल्डन पाइथन कहने लगता है जल्दी से अपना सोल प्योरिफिकेशन टेक्निक को यूज करो और यहाँ पे सिंघू को बचा लो। अब हम देखते हैं वहाँ पे वो टाइगर मतलब कि वो टाइगर बीस्ट अपने सोल प्योरीफाइंग टेक्निक का यूज करते हुए सिंघू के ऊपर अटैक कर देता है, जिसकी बॉडी को पूरी तरीके से यहाँ पे एम्परर तियानी कंट्रोल कर रहा था। दूसरी तरफ हम देखते हैं वहाँ पे टाइगर बीस्ट अपने पावर का यूज करते हुए एम्परर तियान को सप्रेस करने की कोशिश कर रहा था। अब हम देखते हैं वहाँ पे एम्परर तियानी कहने लगता है ओ तो मेरा पुराना दोस्त भी यहाँ पे आ चुका है। हम देखते हैं वो इतना कह ही रहा था, तभी हम देखते हैं वहाँ पे सिंघू अपने बॉडी को फिर से वापस से अपने कंट्रोल में करने लगता है। इस तरफ हम वहाँ पे टाइगर बीस्ट सियाओ को देखते हैं, जो वहाँ पे अपने पावर का हेल्प करते हुए पर तियानी को पूरी तरीके से सप्रेस कर देता है टेम्पररी। हम देखते हैं वहाँ पे सिंघू अपने कंट्रोल में आ गया था, जिसको देख के क्वीन हान उसकी तरफ बढ़ने लगती है। बट हम देखते हैं वहाँ पे सिंघू उसे रोक देता है और वो कहने लगता है पीछे हो जाओ और दूसरों को इन सब के बारे में पता मत चलने देना। अब हम देखते हैं वहां से क्वीन हान चली गई थी। दूसरी तरफ वहाँ पे गोल्डन पाइथन कहने लगता है पर तियानी को हमने बस कुछ टाइम के लिए मतलब कि टेम्पोररी पूरी तरीके से सप्रेस्ड कर दिया है और मुझे ऐसा लग रहा है कि अर्थ एंड हेवन का ट्राइबुलेशन बहुत ही जल्दी आने वाला है, जिसको सुन के वहाँ पे सिंघू कहने लगता है इसका मतलब क्या है। जिसका रिप्लाई में वहाँ पे गोल्डन पाइथन कहने लगता है हर दस हजार साल में अर्थ एंड हेवन का ट्राइबुलेशन एक बार आता है और इस क्लैमिटीज को पार कर पाना इवन की यहाँ पे एम्परर्स के लिए भी बहुत ज्यादा मुश्किल होता है। वैसे भी तुम तो यहाँ पे हेवनली एम्परर मतलब कि एम्परर तियानी और उसके रीइंकार्नेशन उस बंदे के। अब हम देखते हैं इन सब के बारे में सुन के वहाँ पे सिंघू कहने लगता है तुम्हें इतना ज्यादा पता है आखिरकार तुम कौन हो। जिसके रिप्लाई में वहाँ पे गोल्डन पाइथन कहने लगता है दस हजार साल पहले भी हम एक दूसरे से मिल चुके हैं। इतना कहते हुए हम देखते हैं वो वहाँ पे अपने ओरिजिनल फॉर्म पे आ गया था और ये और कोई नहीं एम्परर स्वान मिंग होता है। अब हम देखते हैं वहाँ पे एम्परर स्वान मिंग को देख के सिंघू शॉक हो गया था और।
और दूसरी तरफ सियाहू की तरफ देखता है, जिसका रिप्लाई में वहाँ पे सियाहू भी कहने लगता है मैं भी यहाँ पे सियाहू नहीं हूँ। और हम देखते हैं वो वहाँ पे बायु एम्परर की पूरे स्ट्रक्चर में चेंज हो चुका था, जिसको देख के वहाँ पे सिंघो शॉक होते हुए कहने लगता है बट मैंने तो तुम्हें एक से निकाला था, तुम जब मुझे पहली बार मिले तो तब तो तुम एक एक थे। जिसके रिप्लाई में वहाँ पे बायु तियानदी एम्परर कहने लगते हैं उस टाइम पे मैं बहुत ही ज्यादा घायल हो चुका था, जिसकी वजह से रिकवर करने के लिए मैंने यहाँ पे नाइन टाइगर ट्रांसफॉर्मेशन टेक्निक का यूज किया था। अब हम देखते हैं उन दोनों की तरफ देखते हुए सिंघो कहने लगते हैं तो फिर तुम दोनों इतने ज्यादा कमजोर कैसे हुए, जिसके रिप्लाई में वहाँ पे पर स्वांगमिंग कहने लगता है सुप्रीम एम्परर बनने के लिए, क्योंकि सुप्रीम एम्परर बनने के लिए इंसान को मतलब कि एम्परर्स को यहाँ पे रीइंकार्नेशन टेक्निक के लॉ को सीखना पड़ता है, रीइंकार्नेशन को पूरी तरीके से समझना पड़ता है। और इसी दौरान हमने यहाँ पे कई बार रीइंकार्नेट किया और रीइंकार्नेशन लॉ को समझने की कोशिश की, और जिसमें से यहाँ पे एम्परर तियानी ने आठ बार पूरी तरीके से रीइंकार्नेशन लॉ को अच्छी तरीके से समझ लिया है और उसका यहाँ पे एट्थ बार रीइंकार्नेशन हो गया। अगर इस बार उसने तुम्हें पूरी तरीके से अपना बना लिया, मतलब कि तुम्हारी बॉडी को ले लिया, तो उसके बाद में एम्परर तियानी सुप्रीम एम्परर बन जाएगा और उसको रोक पाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल होगा। अब हम देखते हैं उनकी बातें सुन के वहाँ पे सिंघो कहने लगते हैं तो फिर अगर तुम दोनों एक साथ में मिल जाओ तो हम यहाँ पे एम्परर तियानी को बहुत ही आसानी से हरा सकते हैं और तुम लोगों के पास में कोई ना कोई रास्ता होगा जिसकी वजह से हम एम्परर तियानी को पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर पाए। हम देखते हैं उसकी बातें सुन के वहाँ पे एम्परर स्वांगमिंग कहने लगते हैं ऐसा कोई भी रास्ता नहीं हमारे पास में। हम देखते हैं वहाँ पे सिंघो कहने लगते हैं तुम लोग ऐसा नहीं बोल सकते, तुम लोगों को कुछ ना कुछ करना होगा। अब हम देखते तभी वहाँ पे एम्परर तियानी फिर से सिंघू के बॉडी को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था और वो कहने लगता है ये दोनों कुछ नहीं कर पाएंगे, वैसे भी ये दोनों मुझे डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते। इतना कहते हुए हम देखते वो वहाँ पे सिंघू के बॉडी से बाहर आ चुका था। हम देखते उसके आगे उस बंदे को देख के वहाँ पे सिंघू शॉक हो गया था और वो कहने लगता है सियाओ सिंह तियान शायद तुम हो, आखिरकार तुम्हारी हिम्मत कैसी, तुमने मेरे साथ में धोखा किया। अब हम देखते हैं वहाँ पे सिंघू की बातें सुन के दूसरी तरफ एम्परर स्वांगमिंग कहने लगते हैं तुम्हें जैसा लग रहा है ऐसा कुछ भी नहीं, ये यहाँ पे एम्परर तियानी है, भले इसका यहाँ पे अपीयरेंस पूरी तरीके से चेंज हो चुका है इसका रीइंकार्नेशन की वजह से, बट सोल फ्लक्चुएशन वैसा ही है। वैसे भी ये तो इसका सेवेंथ रीइंकार्नेशन है जिसको तुम देख रहे हो, अब ये यहाँ पे एट्थ रीइंकार्नेशन में पहुंच चुका है, मतलब कि इसका यहाँ पे एट्थ रीइंकार्नेशन हो चुका है। दूसरी तरफ हम देखते हैं वहाँ पे एम्परर तियानी कहने लगते तुम्हें क्या लगता है तुम यहाँ पे ल्यूसियान को बहुत ज्यादा प्यार करते हो, तुमसे भी ज्यादा तो मैं उससे करता हूँ, और वैसे भी मेरे ही वजह से तुम यहाँ पे रीइंकार्नेट हो पाए हो, अगर मैंने ऐसा नहीं किया होता तुम यहाँ पे कभी भी रीइंकार्नेट नहीं होते, और मैंने ही तुम्हें इससे पहले आठ बार रीइंकार्नेट किया था, मतलब कि सात बार रीइंकार्नेट किया था ताकि तुम यहाँ पे ल्यूसियान को प्रोटेक्ट कर सको। उसकी बातें सुन के वहाँ पे सिंघू कहने लगता है क्या मेरा रीइंकार्नेशन किया बस यहाँ पे ल्यूसियान को प्रोटेक्ट करने के लिए। अब हम देखते हैं वहाँ पे एम्परर तियानी कहने लगता है मैं तुम्हें एक ही चॉइस दूंगा, तुम अपने मन से अपने बॉडी को मेरे हवाले कर दो, क्योंकि मैं तुम्हारे बॉडी का यूज करते हुए हेवन एंड अर्थ के ट्राइबुलेशन से बचना चाहता हूँ और तुम मेरी हेल्प करो।
अब उसकी बातें सुन के वहाँ पे सिंघु कहने लगता है, तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हारी बातों में आ जाऊंगा और तुम्हारी बातों को मानूंगा? हम देखते हैं वहाँ पे सिंघु की बातें सुन के एम्परर तियानी कहने लगता है, तो फिर ठीक है। इतना कहते हुए हम देखते हैं उसने वहाँ पे सिंघु के ऊपर अटैक कर दिया था, जिसको देख के वहाँ पे एम्परर स्वांगमिंग अपने पावर का यूज करते हुए सबके चारों ओर बैरियर लगा देते हैं। वहाँ पे दोनों एम्परर मिलके सिंघु की हेल्प करने लगते हैं और वो तीनों मिलके वहाँ पे एम्परर तियानी के अटैक को रोकने की कोशिश कर रहे थे। अब हम देखते हैं वहाँ पे सिंघु की तरफ देखते हुए एम्परर तियानी कहने लगता है, जब एबिस वार में भी तुमने यहाँ पे ह्यूमंस को बचाने के लिए अपनी लाइफ की भी परवाह नहीं की और अभी भी तुम वैसी बेवकूफी कर रहे हो। इतना कहते हुए हम देखते हैं एम्परर तियानी ने अपने पावर को बढ़ा दिया था, जिसकी वजह से वो तीनों भी कुछ नहीं कर पाते और वो लोग नीचे गिर जाते और जिसको देख के वहाँ पे एम्परर तियानी कहने लगते हैं, तुम दोनों एम्परर्स की पावर भी पहले जैसा नहीं रहा। इतना कहते हुए हम देखते हैं वहाँ पे एम्परर तियानी हंसने लगते हैं, जिसको देख के वहाँ पे सिंघु कहने लगता है, आखिरकार तुम हंस क्यों रहे हो? जिसके रिप्लाई में वहाँ पे एम्परर तियानी कहने लगता है, मुझे एक पुरानी बात याद आ गई, चलो मैं तुम्हें ही पूछ लेता हूँ। सपोज करो कि अगर तुम ह्यूमन के जनरल हुए तो क्या तुम यहाँ पे बस कुछ ह्यूमंस को बचाने के लिए ह्यूमंस के साथ में डेथली फाइट करोगे मरते दम तक, बस कुछ लोगों को बचाने के लिए? जिसके रिप्लाई में वहाँ पे सिंघु कहने लगता है, मैं अपने मरते दम तक किसी को भी कुछ भी होने नहीं दूंगा। जिसके रिप्लाई में एम्परर तियानी कहने लगता है, आखिरकार क्यों? जिसके रिप्लाई में वहाँ पे सिंघु कहने लगता है, अगर मेरे डेथ के बाद में हर जगह यहाँ पे शांति होगी, अगर मेरे मरने के बाद में, अगर मेरे बैटल के बाद में अगर कुछ लोग भी खुशी से अपने घर पे रह पाते हैं तो वही काफी होता है। सिंघु की बातें सुन के वहाँ पे एम्परर तियानी कहने लगते हैं, सब कुछ यहाँ पे बेवकूफी है। अब हम देखते हैं वहाँ पे एम्परर तियानी की बातें सुन के सिंघु कहने लगता है, अपने लोगों से, अपने फैमिली से, अपने ह्यूमन रेस से धोखा करने से तो अच्छा होगा कि मैं मर जाना पसंद करूंगा। अब उसकी बातें सुन के वहाँ पे एम्परर तियानी कहने लगता है, तुम एम्परर बन चुके हो और ये सब कुछ तुम्हारे सर में बस एक बर्डन है, ये नॉर्मल ह्यूमंस तुम्हारे किसी काम के नहीं। अब हम देखते हैं वहाँ पे एम्परर तियानी की बातें सुन के सिंघु कहने लगता है, मैं समझ गया, आखिरकार तुम ऐसी बातें क्यों कर रहे हो? तुम बहुत ज्यादा थक गए होगे ना, क्योंकि तुम्हारे पास में कोई भी फैमिली नहीं और इस दुनिया में कोई भी नहीं है जो तुमसे प्यार करता है और किसी को तुम्हारा कुछ भी फर्क नहीं पड़ता और ना तो तुम्हारे पास कोई दोस्त है। उसकी बातें सुन के वहाँ पे एम्परर तियानी कहने लगता है, बकवास करना बंद करो। जिसके रिप्लाई में वहाँ पे सिंघु कहने लगता है, बेचारा बहुत ज्यादा बुरा हुआ तुम्हारे साथ में, बेचारा एम्परर तियानी। अब हम देखते हैं वहाँ पे सिंघु को ये सब कुछ बोलते हुआ देख के एम्परर तियानी गुस्सा हो गया था और वहाँ पे अपने किसी टेक्निक का यूज करता है, एक बहुत ही बड़ा जायंट स्वॉर्ड लेकर आता है। अब हम देखते हैं इसको देख के वहाँ पे एम्परर तियानी और एम्परर वायु आगे आ जाते हैं। एम्परर तियानी कहने लगता है, तुम ये मत सोचना कि हम लोग बस यहाँ पे डेकोरेशन के लिए, हम भी तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। इतना कहते हुए हम देखते हैं वो दोनों वहाँ पे सिंघु की हेल्प करने के लिए आगे आ गए थे, जिसको देख के वहाँ पे एम्परर तियानी कहने लगता है, तुम्हें क्या लगता है तुम दोनों मिलके भी मुझे यहाँ पे हरा पाओगे? भले तुम लोगों ने यहाँ पे अपने फोर्सेस को ज्वाइन कर लिया है, तुम लोगों की पावर पहले जैसा नहीं है, जरा मैं भी तो देखो दस हजार साल में कितनी प्रोग्रेस कर ली है तुम लोगों ने। कहते हुए हम देखते हो वहाँ पे अपने जायंट स्वॉर्ड से सिंघु।
और सबके ऊपर अटैक करने लगता है। तभी हम देखते हैं वहाँ पे अर्थ एंड हेवन का ट्राइबुलेशन आने लगता है, जिसको देख के वहाँ पे सिंघु कहने लगता है एम्परर तियानी क्या तुम यहाँ पे चाहते हो कि हम दोनों यहाँ पे अर्थ एंड हेवन के ट्राइबुलेशन के अंदर आके मारे जाएं? अब उसकी बातें सुन के वहाँ पे एम्परर तियानी रुक गया था और वो कहने लगता है तीन दिन के बाद में अर्थ एंड हेवन का ट्राइबुलेशन आएगा। ना कहते हुए हम देखते हैं वो वहाँ पे अपने स्वॉर्ड को बंद कर देता है, मतलब कि अपने अटैक को रोक देता है। अब हम देखते हैं वहाँ पे एम्परर तियानी कहने लगता है मैं तुम्हारा वेट करूंगा वाइल्डर स्टार में एंशन स्टार रोड के डीप हिस्से में, जहाँ पे तुम्हें आना होगा तीन दिन के बाद में। अगर तुम नहीं आए तो याद रखना इस स्पिरिचुअल वर्ल्ड को पूरी तरीके से मैं डिस्ट्रॉय कर दूंगा, मतलब कि तुम्हारे पूरे ट्रू स्पिरिट वर्ल्ड को पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर दूंगा। इतना कहते हुए हम देखते हैं वहाँ पे एम्परर तियानी अपने असली रूप में आके जाने लगता है। इसको देख के वहाँ पे सिंघु कहने लगता है मैं सिंघु तुम्हें प्रॉमिस करता हूँ कि डेथ तक मैं तुम्हारे साथ में रहूंगा और याद रखना तुम मेरे हाथों से कभी नहीं बचोगे। इतना कहते हुए हम देखते हुए वहाँ पे गुस्सा हो रहा था, जिसको देख के वहाँ पे एम्परर तियानी कहने लगता है तो फिर ठीक है मैं तुम्हारा वेट करूंगा। तो गाइस एपिसोड खत्म कुछ टाइम के बाद में इन इसका सुप्रीम भी आ जाएगा। Thank you watching, bye, see you again.